ब्रह्म मुहूर्त ध्यान उपरांत सत्संग। वैराग्य विरक्ति क्या एक संसारिक के लिए? वैराग्य पर कल के सत्संग में प्रकाश दिया गया। उसी के प्रकाश में आगे एक संसारिक जीव आज के वर्तमान समय में दिन भर में अनेकों विषयों के समक्ष अपने आप को पाता है। जीवन बड़ा कई मायनों में पेचीदा हो गया है। कहने को तो टेक्नोलॉजी ने सहज किया है जीवन को, पर वहीं साथ ही साथ मन बड़ा पेचीदा, कॉम्प्लेक्स हो गया है। लॉट ऑफ कॉम्प्लेक्सिटी। उतनी टेक्नोलॉजी सुविधा और सहजता नहीं देती जितना मन अपने आप को उलझा के और कॉम्प्लेक्स कर लेता है। ऐसे में जितने विषय दिन भर में सामने आते हैं उनसे बहुत धुआँ उठता है भीतर, लॉट ऑफ फ्यूम्स इनसाइड। फ्यूम्स, धुआँ माने प्रदूषण, टॉक्सिसिटी। विषयों का धुआँ, विषयों का प्रदूषण, टॉक्सिसिटी ऑफ सब्जेक्ट्स। ये विषयों से उठने वाला धुआँ ये भीतर बहुत हानि करता है। एक विषय पर चिपक जाओ तो उसकी प्रभाव से मुक्त नहीं हुआ जाता। सबसे कठिन हो गया है किसी एक विषय से जो अप्रिय है या समस्या दे रहा है उसके अनुभव से आगे जाना, टू मूव ऑन। व्यक्ति हर छोटी से छोटी बात, छोटी से छोटी दृष्टि, किसी ने कैसे देख लिया, किसी ने क्या कहा, किसी ने किस प्रकार का मुँह बनाया मेरे सामने, यहाँ से लेकर और बड़े स्तर की समस्याओं तक व्यक्ति मुक्त नहीं हो पाता, भीतर उलझा रहता है, एंटैंगल्ड, डीपली एंटैंगल्ड। उसे मुक्त कराने के लिए जिस रसायन की आवश्यकता है, केमिकल, वो है वैराग्य।
वैराग्य केवल कमंडल पकड़ करके लाइक अ मॉन्क जंगलों में या कहीं और जाने का भाव मत लेना। वैराग्य अर्थात वो क्षमता जिससे तुम अपने आप को उन क्षणों में मुक्त करा सको जब तुम्हें मुक्त होना है। तुम बेबस होकर चिपके ना रहो भीतर, बेबस होकर हेल्पलेस, अपने भीतर चिपके ना रहो, स्टक एंटेंगल्ड वो ना रहो, तुम आगे बढ़ सको। प्रवाह की भांति, like a stream, running stream, जल की भांति, एक नदी में जल जैसे प्रवाहित है, तुम भी प्रवाहित रहो। ऐसा ना हो कि तुम पानी, खड़े पानी की तरह सड़ना शुरू करो। वैराग्य वो क्षमता है, वैराग्य वो रसायन है, केमिकल है, जो तुम्हें दिन भर में जिन विषयों तुम में उलझ करके, अटक करके, अगर एक गाड़ी को, कार, स्कूटर, व्हाटएवर, उसे घर में ही अपने गैराज में या मैं कहता हूँ घर के बाहर भी खड़ा करके केवल एक्सेलेटर दो तो धुआँ उठेगा ना, उठेगा ना। कोई बड़ा ट्रक या बस, बिग व्हीकल अगर आपकी गली में आकर के केवल इंजन चलता रहे, क्या होगा? आसपास के सब घरों में धुआँ भर जाएगा। बड़ी गाड़ी, छोटी गाड़ी, you won't, it won't make a difference. बड़ी गाड़ी आसपास घरों में धुआँ भर जाएगा, भर जाएगा ना। हाँ, ये बहुत बड़ी गाड़ी है। ह्यूमन ब्रेन, ह्यूमन माइंड बहुत बड़ी गाड़ी है। और ये अगर इस प्रकार चलती रहे विषयों में तो कितना धुआँ उठेगा भीतर, सोच सकते हो। वैराग्य है जो कहता है no, now move on, enough हो गया। इस विषय को 10 ग्राम देना था ध्यान, अटेंशन दे दी, दे दिया, हो गया ना, आगे चलो, अब चिपके नहीं रहो। वैराग्य वो प्रतिरोधक क्षमता है। वैराग्य is an inner immunity. Immunity खा के लिए गोलियाँ खाते हैं ना, जैसे हम आयुर्वेद में गुड़ुची, तुलसी, अश्वगंधा, शतावर इम्यूनिटी के लिए लेते हैं। अपने आप में ये औषधियां हैं भी नहीं भी। उसी प्रकार वैराग्य एक बहुत बड़ा रसायन है, बहुत बड़ी इम्यूनिटी है।
ये वो इम्यूनिटी है जो साधक को भुनने से, भुन, भुनता है ना, सुलगने से, फ्रॉम स्मोल्डरिंग, उससे बचाता है वैराग्य। क्योंकि वैराग्य का तात्पर्य यही है, चिपकना नहीं है, वीराग, वीराग अर्थात किसी भी बात के आकर्षण से चिपकना नहीं। आकर्षण अच्छे भी होते हैं, बुरे भी होते हैं बाबूजी। वीराग बिना रंग के, किसी रंग में रंगे नहीं जाना। वीराग भी वैराग्य है, तो वैराग्य कहीं चिपकने से, रंगे जाने से बचाता है, भीतर की टॉक्सिसिटी, भीतर के प्रदूषण से मुक्त कराने में सहज है। अच्छा, समझ में आया, अच्छा लगा, पर होगा कैसे? कल बात करेंगे। वैराग्य विरक्ति क्या एक संसारिक के लिए। ठीक है। ओम ही सत्य है, ओम ही सत्य है, ओम ही सत्य है। हाँ, एक बात रह गई, प्राणाकर्षण द्वितीय में नई एडमिशन वाले जो कोई भी साधक किसी कठिनाई का अनुभव कर रहे हो, मुझे मेल अवश्य लिखना। ओम।